हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका the Saif tech channel में। मेरे पास है Poco M2 जिसका चार्जिंग सोल्यूशन करने वाले हैं हम। आप देख पा रहे हैं Poco M2 जिसका चार्जिंग सोल्यूशन करने वाले हैं हम। ये है मेरे पास न्यू चार्जिंग बोर्ड जो इसमें हम फिक्स करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले सिम इजेक्टर की मदद से सिम ट्रे को बाहर निकालते हैं एंड उसके बाद नाखून या फिर ओपनर की मदद से फ़ोन के बैक को ओपन करते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैस किस तरीके से आप चार्जिंग सॉल्यूशन को कर पाएंगे। और जो बोर्ड हम चेंज करेंगे, चार्जिंग बोर्ड जिसको सब बोर्ड बोला जाता है, बहुत से लोग इसको डॉटर बोर्ड भी बोलते हैं, तो उस बोर्ड का कितना प्राइस होता है। बैक ओपन करने के बाद आपको नीचे साइड का जिधर चार्जिंग रहता है उधर का आपको ऑल स्क्रू को ओपन कर लेना है। मदरबोर्ड के तरफ आपको छेड़छाड़ बिल्कुल भी नहीं करना है, सिर्फ बैटरी के नीचे वाले पार्ट जिधर चार्जिंग बोर्ड है उधर आपको स्क्रू, सारे स्क्रू को ओपन कर लेना है। सबसे मज़ेदार बात यह है कि इस बोर्ड को चेंज करने के लिए आपको मदरबोर्ड, बैटरी, कुछ भी चीज़ को ओपन करने का ज़रूरत नहीं है। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही इजी वे में आप इसको, इसके चार्जिंग बोर्ड को या फिर स्पीकर को, रिंगर को आप चेंज कर पाएंगे। देख पा रहे ये होता है रिंगर बोर्ड। अगर आपका रिंगर प्रॉब्लम है तो इस रिंगर को आप चेंज कर सकते हैं, जो कि बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाता है, जिसका प्राइस होता है डेढ़ सौ रुपये ओनली। ओके, ये होता है नेटवर्क का वायर, जिसको नेटवर्क एंटीना भी बोल सकते हैं आप। उसको डिस्कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक स्क्रू है जो कि आपको ध्यान देना पड़ेगा। बहुत से लोग इसको स्क्रू को खोले बिना ही इसको खोलने लगते हैं, इसको डॉटर बोर्ड को बाहर निकालने लगते हैं, जो कि इम्पॉसिबल है। अब देख पाए स्क्रू ओपन करने के बाद कितना ईजिली ये आसानी से फ्रेम से रिमूव हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। देख पा रहे ये है मेरे पास ओल्ड चार्जिंग बोर्ड जो कि ख़राब हो चुका है, चार्जिंग का प्रॉब्लम है इसमें। अगर आपका माइक का प्रॉब्लम है, हेडफोन का प्रॉब्लम है तो भी आप आसानी से कर पाएंगे। अगर आपके पास अगर रिंगर का प्रॉब्लम है तो भी आप, आपको मैं बताया हूँ इससे पहले, ये न्यू चार्जिंग बोर्ड है जिसको हम ओपन करते हैं।
देख पा रहे हैं बिल्कुल ये दोनों सेम टू सेम है। मैं कैमरामैन से बोलूँगा कि थोड़ा सा और करीब से इसको दिखाए। देख पा रहे हैं आप, दोनों सेम टू सेम है। अब जो है आपको पुराने वाले को साइड में रख देना है एंड न्यू वाले को इसमें फिक्स करेंगे। बट ये हेडफोन, ईयरफोन का जो गार्ड, गार्डर होता है उसको आपको इसमें फिक्स कर देना है। एंड चार्जिंग का भी जो रबड़ होता है, गार्डर जिसको बोला जाता है, उसको भी इसमें फिक्स कर देना है, क्योंकि नए वाले में रहता है, पुराना जब जो पुराने वाले में रहता है, दोबारा जब आप मार्केट से परचेज करते हैं तो उसमें उसके साथ ये गार्डर नहीं मिलता है। इसको लगा सकते हैं, अगर आप इसको फेंक भी देंगे गार्डर को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उससे। ओके, अब जैसे था वैसे ही सेम टू सेम उसको वैसे ही उसी डायरेक्शन में आपको उसको फिक्स करना है। ओके, इस चीज़ का ख़ास ध्यान देना है। ओके, और उसके बाद ये जो कनेक्टर है, daughter board to mother board का जो कनेक्टर है उसको फिक्स कर लेते हैं एंड नेटवर्क का वायर को भी उसमें फिक्स कर लेते हैं। ओके, इस बोर्ड में था आपका माइक था, चार्जिंग पिन था, हेडफोन जैक था। ठीक है, अब सबसे पहले चेक करते हैं कि चार्ज हो रहा है कि नहीं, तो अभी पता चल जाएगा। देखिए चार्ज हो रहा है, तभी तो चार्ज में लगाने से पोको लिख के आ गया है और ये फोर परसेंट चार्ज है, चार्ज हो रहा है फ़ोन मेरा। ओके, अब सबसे पहले ये होता है रिंगर बोर्ड, जिसका अगर रिंगर का भी प्रॉब्लम है तो आप इसको आसानी से डेढ़ सौ रुपये इसका प्राइस है। एंड डॉटर बोर्ड जो चार्जिंग बोर्ड का प्राइस भी डेढ़ सौ रुपये है, तो ये बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाता है। इसको इसको को टाइट करने के बाद रिंगर जिसको स्पीकर बोला जाता है उसको फिक्स करना है एंड जैसे स्क्रू फिक्स था वैसे आपको स्क्रू फिक्स कर देना है। देख पा रहे कितना आसान था करना। इस वीडियो को देखने के बाद आप स्पीकर, माइक, हेडफोन जैक या फिर चार्जिंग यानी चार प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर पाएंगे। अब उसके बाद इसके बैक को अच्छे अच्छे तरीके से आपको इसको फिक्स कर देना है। ओके, फिक्स करने के बाद सिम वगैरह आप जिस जैसे था वैसे फिक्स कर देने के बाद अब आपका काम हो चुका है। बट आपको सेटिस्फेक्शन के लिए फ़िक्स करने के बाद भी एक बार चार्जिंग में चेक कर लेते हैं चार्ज हो रहा है कि नहीं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि फ़िक्स करने के बाद चार्ज नहीं लेता है। तो दे, आप देख पा रहे हैं आप फ़ोन मेरा चार्ज ले रहा है। ओके, इसका मतलब मेरा काम सक्सेसफुल हो चुका है। उम्मीद है आपको मेरा वीडियो।